तो आज हम बनाने जा रहे हैं ये कॉफी का स्पंज केक इसका टेक्स्चर आप देखी सकते हो इसे हम बिना ओवन के कूकर में पकाएंगे ये एकदम नरम और सौफ्ट है और ये केक मूँ में एकदम से घूल जाएगा तो ये रेसेपी आप एक बार तो जरूर ट्राय करना क् पर ये बहुत ही आसान है अभी तक आप में अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर देना और साथी में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक बाल लिया है उसमें आप मैं डालूगा दो चंबच कॉफी इसके बाद अब मैं इसमें डालूँगा आधा कप चीनी अब मैं इसमें डालूँगा दो से तीन चंबच दूद और इसे अच्छी तरह से फेट लूँगा इसे अच्छी तरह से फेट लेना अगर आपको दूद की और ज़रूद पड़े तो और एक दो चंबच डाल लेना कॉफी और चीनी को मैंने आप यहाँ पर अच्छी तरह से फेट लिया है अब इसमें में डालूगा तेल जितने हमने शक्कर लिये उससे आधा हम तेल लेंगे और तेल को भी अब एक बार कॉफी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तेल को भी मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है अब मैं इसमें डालूँगा एक कप मैदा उसके बाद अब मैं इसमें डालूँगा एक छोटा चमच बेकिंग पाउडर अब हम इस मिक्सचर को एक बार मिक्स कर लेंगे फिर हम इसमें धीरे धीरे करके दूद मिलाएंगे दूद हमें लगबग आधा कप लगेगा केक के लिए जो बैटर वर ना था वो अब बिल्कुल तयार हो चुका है मुझे यहाँ पर आधा कप दूट लगा है आप इसकी कंसिस्टनसी भी एक बार देख लो अब आप यहाँ पर एक केक टिन ले लेना और उसमें अच्छे तरह से तेल लगा लेना और नीचे बटर पेपर भी रख देना अब मैं केक टिन में यह केक का बैटर ट्रांसफर कर ले रहा हूं बैटर ट्रांसफर कर लेने के बाद हम इसको अब दो तिन बार टैप कर लेंगे जिसकी वज़े से अंदर जो एर बबल से वो नहीं रहेंगे यहाँ पर मैंने कुकर में नमक डाल कर उसे प्रिहिट कर लिया था दस मिनिट तक हाई फ्लेम पर और उसमें मैंने एक कटोरी भी रख दिया है ताकि केक जो है वो नीचे से जले नहीं अब मैं यहाँ पर कुकर में केक टेन रख दे रहा हूँ कुकर में से हम सीटी और गैसकेट को अलग कर देंगे और इस केक को मेडियम फ्लेम तक 30 मिनिट तक पका लेंगे 20-25 मिनिट बाद आप एक बार केक को चेक भी कर लेना मेरा केक बन्ने में 30 मिनिट लग चुके और 30 मिनिट बाद केक बिल्कुल तयार है अब एक बार चाकू डाल कर चेक कर सकते हो अगर चाकू साफ आ जाए तो केक बिल्कुल तयार है केक को मैंने निकाल दिया है अब इसके उपर में गीला कपड़ा रख दूँगा और केक को पूरी तरह थंड़ा होने देंगे इसके वज़ा से केक जो है वो और भी नरम हो जाएगा केक अब बिल्कुल थंड़ा हो चुका है तो अब हम इसे डीमोल्ट कर लेंगे मैं आपको यहाँ पर आपके केक का एक पीस कट करकर भी दिखा देता हूँ यह केक भूती नरम बनाया है और यह खाने में भूती टेस्टी लगता है इसका टेक्स्चर भी जो है वो भूती बढ़िया आया है और एकदम सौफ्ट और मुँ में घुल जाने वाला केक है तो यह रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना